Hello friends, welcome to Sharan classes. आज है 24 अगस्त 2020 और आज मैं इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ Most Important Current Affairs के क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो कि आगे आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट होने वाले हैं। तो फिर चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल, आतंकवाद पीड़ितों के स्मरण और श्रद्धांजलि का अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, 21 अगस्त को। 21 अगस्त को आतंकवाद पीड़ितों के स्मरण और श्रद्धांजलि का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। यह दिवस दुनिया भर में आतंकवाद की वजह से घायल, मौत का शिकार हुए और पीड़ित, साथ ही साथ आतंकवाद से प्रभावित हुए लोगों को सहायता प्रदान करने के लिए इस दिवस को हर एक वर्ष 21 अगस्त को मनाया जाता है। सेकेंड क्वेश्चन, खेल मंत्रालय ने अर्जुन अवार्ड 2020 कितने लोगों को देने की घोषणा की है? आंसर है ऑप्शन डी, 27 लोग। खेल मंत्रालय ने 27 लोगों को अर्जुन अवार्ड 2020 देने की घोषणा की है। और यहाँ बात हो रही है खेल मंत्रालय की, तो युवा मामले और खेल मंत्रालय के मंत्री हैं Kiren Rijiju. Third question, TRIFED project किस मंत्रालय द्वारा लागू किया जाने वाला है? आंसर है ऑप्शन डी, जनजातीय मामलों का मंत्रालय। जनजातीय मामलों के मंत्रालय के तहत ट्राइफेड के द्वारा ट्राइफूड प्रोजेक्ट को लागू किया गया है। सरकार ने छत्तीसगढ़ के जगदलपुर शहर और महाराष्ट्र के रायगढ़ शहर में ट्राइफूड प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया है। और यहाँ बात हो रही है ट्राइफेड की, तो ट्राइफेड का फुल फॉर्म है tribal cooperative marketing development federation of India. और जनजातीय मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा। फोर्थ क्वेश्चन, हाल ही में किसने कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने के लिए एंटी माइक्रोबियल सूट औषध तारा विकसित किया है? आंसर है option A, D I A T. D I A T ने कोविड नाइन्टीन महामारी का मुकाबला करने के लिए एक एंटी माइक्रोबियल सूट औषध तारा विकसित किया है। ये सूट किसी भी तरल पदार्थ को रोकने की क्षमता रखता है और ये सूट जल्द ही ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जैसे फ्लिपकार्ट, अमेजन आदि पर उपलब्ध होगा। और हम यहाँ बात कर रहे हैं डी आई ए टी की, तो इसका फुल फॉर्म है defence institute of advanced technology. इसकी स्थापना 1952 में हुई थी और इसके चांसलर हैं राजनाथ सिंह, जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं। Question, economic explosive limited company ने कौन सा रॉकेट विकसित किया है?
आंसर है option B Pinaka. Economic Explosives Limited ने पिनाका रॉकेट विकसित किया है, जिसका भारतीय सेना द्वारा सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। पिनाका रॉकेट ऐसा पहला रॉकेट है जिसे पूरी तरह से प्राइवेट सेक्टर द्वारा बनाया गया है। इस विकास से मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा मिला है और इसका सफलतापूर्वक परीक्षण पोखरण में हुआ है और पोखरण राजस्थान में स्थित है, तो आप मैप में राजस्थान को देख सकते हैं। राजस्थान की कैपिटल है जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं अशोक गहलोत और यहाँ के गवर्नर हैं Kalraj Mishra. Sixth question, Fertilizers Association of India के नवनियुक्त अध्यक्ष का नाम बताइए। आंसर है ऑप्शन बी किशोर रुंगटा। किशोर रुंगटा को फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। जिन्हें आप तस्वीर में देख रहे हैं, ये हैं किशोर रुंगटा, जिन्हें कि फर्टिलाइजर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन, किस मंत्रालय ने देश में आत्मनिर्भर भारत अभियान को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज की शुरुआत की है? आंसर है ऑप्शन डी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने देश में आत्मनिर्भर भारत अभियान को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज की शुरुआत की है। इस चैलेंज के तहत नई टेक्नोलॉजी पर काम करने के लिए छात्रों को आमंत्रित किया जाएगा ताकि वे 32 बिट और 64 बिट के दो माइक्रो प्रोसेसर का उपयोग करके नए टेक्नोलॉजी को डेवलप करें। यहाँ बात हो रही है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की, तो इसके मंत्री हैं रविशंकर प्रसाद। आठवां क्वेश्चन, फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग दुनिया के टॉप टेन अमीरों की लिस्ट में किस स्थान पर पहुंच गए हैं? आंसर है ऑप्शन ए तीसरे। फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग तीसरे स्थान पर अमीरों की लिस्ट में पहुंच गए हैं, जिन्हें आप तस्वीर में देख रहे हैं, यही है फेसबुक के संस्थापक मार्क जुकरबर्ग। नाइन्थ क्वेश्चन, किस राज्य ने अपने राज्य से संबंधित लोगों को सभी सरकारी नौकरियों को आरक्षित करने की घोषणा की? आंसर है ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने हाल ही में घोषणा की है कि राज्य सरकार की सभी नौकरियां अपने राज्य के लोगों के लिए ही आरक्षित होंगी। यह देश का पहला राज्य है जिसने राज्य के लोगों के लिए अपनी सभी नौकरियों को आरक्षित किया है। और यहाँ बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की, तो आप मैप में मध्य प्रदेश को देख सकते हैं। मध्य प्रदेश का कैपिटल है भोपाल। यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान और यहाँ की गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं, लेकिन फिलहाल उन्हें मध्य प्रदेश का भी अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया है।
आखिरी सवाल, प्रधानमंत्री द्वारा अपने स्वतंत्रता दिवस के भाषण में किन दो जानवरों के संरक्षण के लिए एक नई परियोजना का उल्लेख किया गया था? आंसर है ऑप्शन ए, शेर और डॉल्फिन। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भाषण दिया गया। इस भाषण में उन्होंने दो नई परियोजना को लॉन्च करने के बारे में बात किया। एक है प्रोजेक्ट लायन और दूसरा है प्रोजेक्ट डॉल्फिन। प्रोजेक्ट लॉयन का उद्देश्य है एशियाई शेरों को संरक्षित करना और प्रोजेक्ट डॉल्फिन का उद्देश्य है नदियों और महासागरों में डॉल्फिन का संरक्षण करना। टॉप टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दें। तब तक के लिए bye and thank you for watching this video.